हे दोस्तों, कैसे एक मार्केटिंग के बंदे ने बस 50 डॉलर खर्च करके मिलियंस ऑफ डॉलर्स की कंपनी खड़ी कर दी। वेल, ये स्टोरी काफी इंटरेस्टिंग है, गौर से सुनना। टॉम डिक्सन नाम के एक इंजीनियर थे जिन्होंने 1995 में एक ब्लेंडर बनाया, मिक्सर बनाया, जिस पर उन्होंने बहुत मेहनत करी उसकी क्वालिटी अच्छी करने के लिए। और काफी मेहनत के बाद 1999 में उन्होंने अपनी कंपनी शुरू की ब्लेंडटेक नाम की। अब उनका प्रोडक्ट बहुत ही ज्यादा अच्छा था, बट स्टिल उस प्रोडक्ट को कोई खरीद ही नहीं रहा था। सात साल हो चुके थे कंपनी को स्टार्ट हुए, बट स्टिल इतनी ज्यादा सेल्स नहीं हो रही थी। तभी टॉम ने क्या किया कि उन्होंने एक मार्केटिंग डायरेक्टर को हायर किया जिनका नाम था जॉर्ज राइट। ना एक दिन जॉर्ज जब मार्केटिंग के बारे में ही सोच रहे थे, तभी उन्होंने कंपनी में देखा कि उनका जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट था ना, वहां पे काफी सारी डस्ट पड़ी हुई थी, धूल मिट्टी पड़ी हुई थी। ऐसा लग रहा था कि वहां पे कुछ कंस्ट्रक्शन चल रहा है। जब उन्होंने उसका सोर्स पता करने की कोशिश करी कि ये धूल मिट्टी कहाँ से आ रही है, तब उसे ढूंढते वक्त उन्हें मिल गए टॉम। टॉम क्या कर रहे थे कि वो अपनी ब्लेंडर की टेस्टिंग कर रहे थे, जिसके लिए वो ब्लेंडर के अंदर कई सारी अजीब चीजें डाल रहे थे और उसे टेस्ट कर रहे थे कि उनका ब्लेंडर कितना पावरफुल है, कितना अच्छा है। ना ये देखते ही जॉर्ज के दिमाग में एक आइडिया आया। उन्होंने क्या किया कि उन्होंने पचास डॉलर लिए और मार्केट चले गए। वहां पे उन्होंने मार्बल्स खरीदे, मतलब जो गोटियां होती है ना वो खरीदा, गोल्फ के बॉल होते हैं ना वो खरीदे। उसके बाद एक व्हाइट लैब कोट लिया, सब पचास डॉलर के अंदर। जिसके बाद वो वापस से टॉम के पास आए। उन्होंने उस व्हाइट कोट को टॉम को दे दिया, पहनने बोला, और फिर जो वो कर रहे थे पहले उसी चीज को वापस करने कहा। बट इस बार उन्होंने ब्लेंडर के अंदर मार्बल्स डाले, मतलब गोटियां डाल दी, और फिर उन्होंने एक कैमरा सेट किया एक वीडियो बनाने के लिए, जिसके अंदर उन्होंने बोला अब ये जो गोटियां है ना उसे मिक्स करो। जब उन्होंने ये चीज को की तो मिक्सर बहुत अच्छे से काम कर रहा था। मिक्सर ने सारी गोटियों को फोड़ के उसका एकदम पाउडर जैसा बना दिया। इसके बाद उन्होंने गोल्फ बॉल डाले और फिर उसे मिक्स करने कहा, वो भी एकदम आराम से चूर चूर हो गया। ऐसा लग रहा था कि टॉम एक मैड साइंटिस्ट है जो अपने मिक्सर के साथ अजीब अजीब एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, जो दिखने में काफी अट्रैक्टिव था। इसीलिए जब उन्होंने ये वीडियो यूट्यूब पर डाला ना तो वो वायरल हो गया। लोगों को वो वीडियो बहुत ही ज्यादा पसंद आया। किसी ने भी ये चीज पहले नहीं देखी थी कि एक मिक्सर में कोई ये सब चीजें डाल रहा है, जिसकी वजह से ही पहले वीक में ही वीडियो को सिक्स मिलियन व्यूज मिल गए। नाउ इसके बाद ही जॉर्ज ने टॉम को ऐसे ही और वीडियोस बनाने बोले। कभी वो अपने मिक्सर में लाइटर्स डालते, कभी निंटेंडो कंट्रोलर्स डालते, कभी आईफोन भी ब्लेंड कर देते। उनका जो मिक्सर था वो इतना पावरफुल था कि वो सारी चीजों को बहुत अच्छे से मिक्स करके उसका पाउडर बना देता था। इसी के ऊपर उन्होंने पूरी एक वीडियो सीरीज चालू कर दी जिसका नाम था will it blend, जिसे टोटल देखा जाए तो मोर देन 300 मिलियन व्यूज मिले। और इस वीडियो सीरीज की वजह से ही उन्होंने दो सालों में ब्लेंडटेक की जो सेल्स थे वो 700% से भी ज्यादा बढ़ा दी। मिलियंस ऑफ डॉलर्स उन्होंने कमा लिए। और ये सब करने की शुरुआत कैसे हुई? सिर्फ पचास डॉलर खर्च करके। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि क्यों कुछ चीजें, कुछ वीडियोस बहुत ज्यादा वायरल होते हैं और बहुत सारे वीडियोस कभी वायरल नहीं हो पाते हैं? उसके पीछे का साइंस क्या है, क्या होता है, क्यों होता है एग्जैक्टली? वेल, jonah berger ने आपके बिहाफ में इसी टॉपिक के ऊपर कई सालों तक रिसर्च करी। वो मार्केटिंग में काफी एक्सपर्ट पहले से ही थे, बट स्टिल उन्होंने और बहुत ज्यादा रिसर्च करी कि क्यों कुछ वीडियोस जो होते हैं, कुछ चीजें होती है वो इतनी ज्यादा वायरल हो जाती है, उसके बारे में लोग वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, बातें करना स्टार्ट कर देते हैं, जबकि बहुत सारे प्रोडक्ट के बारे में कभी कोई बात भी नहीं करता है। क्यों ऐसा होता है? वेल, इसके ऊपर ही रिसर्च करते करते उन्हें कई सारी बातें पता चली। छह स्पेसिफिक चीजें जो किसी भी चीज को वायरल बना सकती है, जो वो एक एक्रोनिम के थ्रू सिखाते हैं हमें, जिसे बोलते हैं स्टेप, जिसमें छह प्रिंसिपल्स आते हैं। स्टेप का एस स्टैंड करता है Social Currency के लिए, टी स्टैंड करता है Trigger के लिए, ई स्टैंड करता है Emotions के लिए, पी स्टैंड करता है Public के लिए, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। सेकंड पी स्टैंड करता है Practical Values के लिए, और एस स्टैंड करता है स्टोरीज के लिए। ये सारी चीजें क्या है ऑब्वियसली मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, लेकिन एक चीज ऑब्वियसली समझो कि इस छोटे से वीडियो में, दस पंद्रह मिनट के वीडियो में मैं आपको अच्छे से डिटेल में ये सारी चीजें नहीं बता पाऊंगा। अगर आपको डिटेल में सारी बातें सीखना है तो आप जाके Contagious बुक पढ़ सकते हो, बहुत ही अमेजिंग बुक है। मैंने दो तीन बार इस बुक को पढ़ी है, लेकिन मुझे पता है कि हाँ बुक रीड करना एक बहुत बड़ा टास्क होता है जो कई बार लोग नहीं कर पाते हैं बहुत चाह के भी। इसलिए हमने आपके बिहाफ में क्या किया, बुक को खरीदा, उसकी summary बनाई, उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग करवाए, उसके एनिमेशन करवाए, ताकि आप इस बुक की सारी बातों को एक डिटेल्ड summary फॉर्मेट में सीख सको, एनिमेशन फॉर्मेट में एक एक वीडियो करके। हमने इस बुक की पूरी वीडियो बुक क्रिएट कर दी है जो हमने हमारे प्लेटफॉर्म ओवीबी पे डाला है, ऑनलाइन videobooks पे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वहां से जाके आप इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हो इस बुक को एक्सेस करने के लिए। अभी के लिए हमने इसका कॉस्ट सिर्फ दो हज़ार चार सौ रखा है, जो कि दो सौ रुपया पर मंथ के हिसाब से होता है। लेकिन इस वीडियो के रिलीज होने के तीन दिन बाद ही हम ये जो चौबीस सौ का ऑफर है ना वो खत्म करके चार सौ रुपये पर मंथ, जो कि चार हजार आठ सौ रुपये होता है, वो कर देंगे। सो अगर आप बस दो सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से इसका सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, ये बुक की सारी बातें सीखना चाहते हो, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी जाके ले लीजिए। अभी शॉर्ट में फटाफट समझते हैं कि स्टेप एक्चुअली होता क्या है। स्टेप क्या स्टैंड करता है, जैसा मैंने बताया Social Currency के लिए ना, वो क्या होता है। अच्छा, Social Currency का कॉन्सेप्ट समझने के लिए एक बहुत ही प्यारा सा एग्जाम्पल है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, क्या आप किसी ऐसे बहुत बड़े ब्रांड को जानते हो जिसने आज तक कोई भी ग्राउंड ब्रेकिंग प्रोडक्ट नहीं बनाया है, जिसने काइंड ऑफ पूरी दुनिया को बदला नहीं है, जिसका बिजनेस मॉडल बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, सिंपल है, और जिसके कंपटीशन भी बहुत सारे हैं। इसके साथ साथ वो लोग मार्केटिंग में भी ज्यादा स्पेंड नहीं करते हैं, बट स्टिल वो लोग का नाम दुनिया भर में फेमस है। कौन सा है वो ब्रांड? वेल, उस ब्रांड का नाम है स्टारबक्स। आपने क्या कभी सोचा है कि स्टारबक्स इतना ज्यादा फेमस क्यों है? शायद आप बोलोगे यार कॉफी की वजह से वो फेमस है, बट अगर आप सच्चे दिल से देखो तो स्टारबक्स में जो कॉफी मिलती है वो ऐसा नहीं है बहुत ज्यादा दूसरे कॉफी शॉप से कॉफी अच्छी बनाती है, बट स्टिल उनका जो पैसा है वो इतना ज्यादा महंगा क्यों रहता है कॉफी का। अच्छा, एक और ब्रांड का नाम ले लेते हैं, रोलेक्स वॉच के बारे में आपने सुना होगा। रोलेक्स वॉच के लिए लोग लाखों रुपए क्यों देते हैं? क्यों ऐसा है कि दुनिया के कई सारे फेमस रेस्टोरेंट्स, ब्रांड कई सारी बहुत महंगी चीजें बेचते हैं, बट स्टिल जाके लोग उसे खरीदते हैं अपने कॉम्पिटिटर से बहुत ज्यादा अच्छा ना होने के बाद भी। वेल, इसके पीछे रीजन है Social Currency का, और इसके पीछे का आइडिया बहुत ही सिंपल है। People share whatever makes them look good. अगर आप कोई ऐसी चीज, प्रोडक्ट या सर्विस यूज करते हो जो आपको दूसरों के सामने अच्छा दिखाती है, बड़ा दिखाती है, तो लोग उस चीज के बारे में शेयर करते हैं। देखो स्टारबक्स में यूजुअली क्या होता है, लोग जाते हैं तो वहां पे जाके बहुत दिखावा करते हैं, आप बोल सकते हो काइंड ऑफ। स्टारबक्स में जाके लोग फोटो खींचते हैं, अपने नाम के साथ वाला जो होता है कप, उसे जाके शेयर करते हैं और ऐसा दिखाते हैं कि हम लोग स्टारबक्स में कॉफी अफोर्ड कर सकते हैं, हम वहाँ पे रह सकते हैं। ये चीज यूजुअली उनकी जो Social Currency होती है ना, उनकी सोशल वैल्यू होती है, वो बढ़ाती है स्टारबक्स। इसीलिए ही लोग स्टारबक्स की बातें भी करते हैं, उसके बारे में पिक्चर्स भी शेयर करते हैं, because Starbucks उनकी Social Currency बढ़ाने में उनकी हेल्प करता है। रोलेक्स वॉच का भी मैंने जो एग्जांपल दिया उसके अंदर क्या होता है, रोलेक्स दिखाता है कि जो इंसान है ना वो बहुत अमीर है, उसके सोशल स्टेटस बहुत ज्यादा है, इसीलिए तो वो लाखों रुपए की घड़ी अफोर्ड कर सकता है। आप देखना लोग नॉर्मल कॉफी शॉप में जाते हैं तो कभी वो लोग फोटो खींच के शायद नहीं डालेंगे, लेकिन स्टारबक्स जाएंगे या कोई बड़ी जगह जाएंगे जहां पे बहुत महंगी एक्सपेंसिव कॉफी मिलती है, तो वो लोग उस बारे में शेयर करेंगे। क्यों? क्योंकि वो चीज इंटरेस्टिंग है, because उसके बारे में लोग बातें करते हैं। अगर आप नॉर्मल जगह पे चाय पियोगे, अगर आपके दोस्त लोग मिलते हैं और आप जाके बोलोगे यार वहाँ पे एक जगह है, वहाँ पे नॉर्मल सी चाय मिलती है, नॉर्मल पैसों में मिलती है, तो ये बात इतनी इंटरेस्टिंग नहीं लगेगी। लेकिन अगर कोई बंदा ऐसा बोलता है कि यार मैं एक जगह पे गया था, स्टारबक्स गया था, वहाँ की कॉफी का कितना था पता है, सात सौ रुपए की कॉफी थी, आठ सौ रुपए का बस एक छोटा सा केक का पेस्ट्री था, तो ऐसे वो इंसान जब उधर जाता है, विजिट करता है, तो उसे बात करने का मौका मिलता है, उसे आप बोल सकते हो काइंड ऑफ दिखावा करने का मौका मिलता है जो उनकी Social Currency बढ़ाने में हेल्प करती है। इसलिए अगर आप भी ऐसा प्रोडक्ट, सर्विस या वीडियो या कुछ भी बना रहे हो जो सामने वाले इंसान को अच्छा दिखाने में हेल्प करेगा, तो वो चीज़ के चांसेस ज़्यादा है कि वो चीज़ वायरल होगी और लोग उसे शेयर करेंगे। ये था Social Currency का कॉन्सेप्ट शॉर्ट में। इसके बारे में डिटेल में बुक में बताया गया है कि कैसे अलग अलग तरीके से, तीन स्पेसिफिक तरीके से आप अपनी Social Currency बढ़वा सकते हो अपने प्रोडक्ट के थ्रू। उसके लिए ऑब्वियसली बुक में आपको मालूम पड़ेगा। लेकिन अभी आते हैं सेकंड चीज पे जो है Trigger. देखो Social Currency से लोग आपके बारे में बात करते हैं, लेकिन ट्रिगर्स वो होते हैं जो लोगों को उस प्रोडक्ट के बारे में याद दिलाने में हेल्प करते हैं, ताकि लोग बार बार आपके बारे में बात करें। एग्जाम्पल, 2007 में जब किटकैट चॉकलेट के जो सेल्स थे ना वो डिक्लाइन हो रहे थे, तभी उन्हें एक बहुत इफेक्टिव मार्केटिंग कैंपेन की जरूरत थी, जिसके लिए उन्होंने क्या किया कि उन्होंने किटकैट और कॉफी को एक दूसरे से लिंक कर दिया। वो लोग क्या करते थे कि हर एडवर्टाइजमेंट में किटकैट को हमेशा कॉफी के साथ दिखाते थे और उनकी टैगलाइन भी ये बना दी थी कि have a perfect coffee break with KitKat. अब देखो अगर आप लॉजिकली सोचते जाओ ना तो लोगों को शायद ये चीज समझना है कि यार कॉफी और चॉकलेट का क्या कॉम्बिनेशन है, ये दोनों इतना साथ में बैठते नहीं है। हॉट चॉकलेट शायद एक बार बैठ भी जाएगा किटकैट के साथ, बट स्टिल उन्होंने एडवर्टाइजमेंट में कॉफी का क्यों यूज किया, क्यों वो लोग बार बार कॉफी को दिखा रहे हैं, टेस्ट के हिसाब से क्यों वो लोग दूसरी चीज के साथ किटकैट को लिंक नहीं कर रहे। तो देखो यूएस में ना कॉफी सबसे ज्यादा चलती है, जैसे इंडिया में चाय बहुत चलती है, वैसे यूएस में कॉफी बहुत ज्यादा चलती है। इसलिए जब उन्होंने कॉफी को किटकैट के साथ लिंक किया ना, तो कहीं ना कहीं सबकॉन्शियसली वो लोग ऐसा चाह रहे थे कि जब भी आप ब्रेक लो तब आपको कॉफी के साथ साथ किटकैट की भी याद आए, जो चीज के बारे में लोग ऑलरेडी डेली सोचते हैं कॉफी के बारे में। ना ये इंटरेस्टिंग चीज करने के जैसे बताया आपको क्या हुआ, जहां किटकैट के पहले की जो सेल्स थे वो हर साल पांच परसेंट डिक्लाइन हो रही थी, इस कैंपेन के बाद अगले बारह महीने में किटकैट की सेल्स थर्टी थ्री परसेंट बढ़ गई, क्योंकि सभी कस्टमर्स के दिमाग में बार बार ये प्रोडक्ट आ रहा था जब भी वो लोग कॉफी के बारे में सोच रहे थे, और जब वो लोग को याद आ रहा था तो कई बार वो लोग किटकैट को खरीद भी रहे थे। तो सिंपल सी बात तो ये है ना कि जितना आपके प्रोडक्ट या आपके बारे में लोगों को याद आएगा बार बार, उतना ज्यादा चांसेस है कि वो लोग आपके वीडियोस देखेंगे, आपके प्रोडक्ट खरीदेंगे, और अगर याद ही नहीं आएगा तो कुछ भी नहीं होने वाला है। इसलिए जो Trigger का प्रिंसिपल है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी चीज़ को वायरल करने के लिए। और ट्रिगर्स भी ना बहुत सारे अलग अलग टाइप के होते हैं, कैसे उन्हें यूज़ करना है उसके बारे में डिटेल में बुक में बताया गया है। अभी आते हैं स्टेप्स के थर्ड लेटर पे, जो है ई, जो स्टैंड करता है Emotions के लिए। कभी आपने सोचा कि ये जो के जी एफ मूवी है वो इतनी ज़्यादा हिट क्यों हुई? अभी रिसेंटली मैंने के जी एफ टू देख के आया था, जिसके बारे में लोग बहुत ज़्यादा बात कर रहे थे, और मैंने ऐसा देखा कि अगर कोई भी इंसान के जी एफ की थोड़ी सी भी बुराई कर रहा था तो लोग बहुत ज़्यादा ऑफेंड हो जा रहे थे। क्यों क्यों लोगों को के जी एफ इतनी ज़्यादा पसंद आई? वेल because के जी एफ जो मूवी है ना वो बहुत ज़्यादा इमोशन अराउज कर रही थी लोगों के अंदर। इनफैक्ट इससे रिलेटेड एक बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरी भी है जो मैंने अभी रिसेंटली देखा था कि एक पंद्रह साल का बच्चा है ना, उसने के जी एफ देखने के बाद इतना स्मोक करना स्टार्ट कर दिया कि उसे हॉस्पिटलाइज करना पड़ गया। क्यों लोग इतना कनेक्टेड हो गए के जी एफ मूवी से? वेल because के जी एफ मूवी ने ना बहुत ज्यादा Emotions अराउज किए उनके ऑडियंस के अंदर। अब देखना के जी एफ के अंदर ऐसे कई सारे अलग अलग एलिमेंट्स है जो इमोशनली ऑडियंस को बहुत ज्यादा चार्ज कर रही थी। उसका जो बैकग्राउंड म्यूजिक था वो एक अलग ही एनर्जी फील करा रहा था। जो माँ का एलिमेंट होता है, माँ से सबको प्यार है, तो वो माँ के एलिमेंट को यूज करना, ये एक अलग ही इमोशन क्रिएट करता है हमारे लिए। एक अंडरडॉग जिसे हमेशा कोई समझता नहीं है कुछ भी, उसे बड़ा होते हुए दिखाना, ये सारी चीजें बहुत इमोशनल कर देती है लोगों को, जिसकी वजह से लोग हीरो से भी कनेक्टेड होते हैं, मूवी से भी कनेक्टेड होते हैं और उसके बारे में बहुत ज्यादा बातें करते हैं और उसे बार बार देखते भी हैं। आप देख लेना कोई भी अच्छी मूवी होती है ना, वो लोग हमेशा यही ट्राई करते हैं कि वो लोग ऑडियंस के अंदर कई सारे Emotions पैदा कर सके। एक अच्छी मूवी यूजुअली लोगों को हंसाती है, उन्हें रुलाती है, उन्हें अच्छा फील कराती है, कभी बुरा फील कराती है।
और उनके Emotions के साथ खेलते रहती है। इसके जैसे आप बोल सकते हैं जो मूवी इंडस्ट्री है वो इतनी ज़्यादा हिट हो रही है because ये हमारे अंदर इतने Emotions पैदा करती है। और इससे रिलेटेड कोड भी है कि when people feel strong emotions they want it to share. आप देखना अगर कोई वीडियो देख लो और वो वीडियो देख के आपको गुस्सा आ जाए तो कई बार लोग है ना गुस्से में फिर उस वीडियो को ज़्यादा शेयर करते हैं। कुछ गलत होता हुआ देख लेते हैं तो शेयर करते हैं, कुछ बहुत अच्छा अच्छा दिल उनका हल्का कर देता है, Emotions आता है तो उस चीज़ को भी वो लोग शेयर करते हैं। तो ये चीज़ ह्यूमन psychology से बहुत कनेक्टेड भी है, because जब भी हम स्ट्रॉन्ग Emotions फील करते हैं ना तो हमारी बॉडी लैंग्वेज ऑटोमेटिकली अलग हो जाती है। इसलिए इस चीज़ का भी आपको अच्छे से यूज़ करना आना चाहिए। नेक्स्ट आता है स्टेप्स का पी, जो स्टैंड करता है Public के लिए। आपको पता है 2018 में एक स्टडी करी गई थी जिसमें पता चला है 91% लोग जो इंडिया में विंडोज यूज़ कर रहे हैं ना वो वो लोग पायरेटेड वर्जन यूज़ कर रहे हैं। इनफैक्ट अगर पूरी तरीके से देखा जाए 56% इंडियंस पायरेटेड सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। अब आपको नहीं लगता कि ये जो स्टडी आई है, जो चीज़ पता चली है, वो माइक्रोसॉफ्ट वालों को, बिल गेट्स को, बाकी सारे लोगों को ऑलरेडी पता है? वेल ऑब्वियसली वो लोगों को पता है, बट स्टिल वो लोग इससे रिलेटेड कभी कोई टफ एक्शन क्यों नहीं लेते हैं? वो लोग क्यों नहीं इसके ऊपर फोकस करके पायरेसीज को कम कराने की कोशिश कर रहे हैं? क्यों वो लोग टेक्निकलिटीज पे ऐसा काम नहीं कर रहे हैं कि पायरेटेड विंडोज यूज करना इंपॉसिबल हो जाए यूजर्स के लिए? अगर वो लोग चाहे तो वो लोग कर भी सकते हैं एफर्ट डाल के बहुत सारा, बट वो लोग क्यों नहीं कर रहे हैं? वेल कई रीजन में से एक रीजन ये है ना, because they want public to talk about it. कुछ नहीं तो ये लोग क्या कर सकते हैं, कम से कम प्रोडक्ट को बहुत सस्ता बना सकते हैं ताकि सब लोग उसे यूज कर सके और ज्यादा लोग यूज कर सके और पायरेसी कम हो। बट स्टिल वो लोग ये नहीं करते हैं, क्यों? इनफैक्ट आपको पता है बिल गेट्स से इसके बारे में एक बार पूछा भी गया था, जिसके जवाब देते हुए उन्होंने बताया कि अगर लोग किसी सॉफ्टवेयर को चुरा कर यूज कर रहे हैं, पायरेटेड वर्जन यूज कर रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि वो सॉफ्टवेयर हमारा ही हो। ना ये जो बिल गेट्स का स्टेटमेंट था ना, ये सुनने में शायद बहुत अच्छा लग सकता है, लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ा मार्केटिंग हैक है। आप खुद ही बताओ, आपने विंडोज के अलावा और कितने ऑपरेटिंग सिस्टम कभी यूज करे हैं? क्योंकि जब भी आप कोई न्यू कंप्यूटर यूज करना स्टार्ट करते हो तो इसके बहुत हाई चांसेस है कि आप विंडोज ही चूज करोगे, ना कि एप्पल का मैक ओएस। क्यों? क्योंकि विंडोज इजीली एक्सेसिबल है और इस पर चुराने पे भी कोई कुछ होता नहीं इतना। एटलीस्ट अगर आप इंडिविजुअल लेवल पे यूज कर रहे हो तो इतना कुछ नहीं होता है। कई बार कोई बड़ी बड़ी कंपनी के लेवल पे चीजें होती है, बट छोटे लेवल पे तो कुछ नहीं किया जाता है। क्यों? ताकि लोग उनका सॉफ्टवेयर कई बार फ्री में भी यूज करें और उसकी आदत बना ले। जितने ज्यादा लोग प्रोडक्ट यूज करेंगे उतना उस प्रोडक्ट का नाम होगा, उतना ज्यादा लोग उससे रिलेटेड सॉफ्टवेयर यूज करेंगे, जिसके वजह से लोग उससे बनना चालू हो जाएंगे। एक सॉफ्टवेयर का इकोसिस्टम बन जाएगा, जिसकी वजह से उनके लिए किसी और सॉफ्टवेयर में, किसी और ओएस में ट्रांसफर करना उनका बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए एक ऐसी स्ट्रैटेजी का यूज करके वो लोग क्या करते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट वाले ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, ज्यादा से ज्यादा पीसी तक उनके सॉफ्टवेयर को पहुंचा दे रहे हैं, उस पर डिपेंडेंट बना दे रहे हैं और फिर अलग अलग सॉफ्टवेयर और अलग अलग चीजों को बेच के उसके थ्रू पैसा कमा रहे हैं। ये बोल सकते हो आप लॉन्ग टर्म विजन होता है, लेकिन इसके पीछे का प्रिंसिपल एकदम सीधा है, सिंपल सा है कि अगर जितना ज्यादा Public आपके प्रोडक्ट को यूज करेगी उतना ज्यादा आपके चांसेस बढ़ जाएंगे कि आप उससे पैसे कमाओगे और उतना ज्यादा चांसेस होंगे कि वो जो लोग हैं वो लोग उसके बारे में बातें करेंगे, उसका यूज करेंगे, उसको अटेंशन देंगे। नेक्स्ट स्टेप्स का पी स्टैंड करता है Practical Value के लिए। तो दोस्तों ये मेरा SeeKen चैनल है, वो मैंने जब स्टार्ट किया तो वो क्यों चला, बहुत जल्दी बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब क्यों किया, उसके बारे में बातें क्यों की, सिंपल सा रीजन है because मेरे चैनल ने लोगों को Practical Value दी। अगर मैं आपको देखो बोलूँ कि आपको बुक पढ़ना चाहिए, जाके बुक पढ़ो, तो ये चीज काफी डिफिकल्ट है लोगों के लिए। लेकिन अगर मैं बोलूँ कि मैं आपके बिहाफ में बुक पढ़ रहा हूँ, लेकिन उसकी summary में पढ़ के आपको एकदम आराम से दस पंद्रह मिनट में समझा दूंगा कि ये बुक क्या सिखा रही है, तो इससे क्या हो रहा है, इससे आपका टाइम बच रहा है, इससे आपके पैसे बच रहे हैं, प्लस आपको फ्री में नॉलेज मिल रही है। बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, मैं आपको Practical Value दे रहा हूँ, और क्योंकि मैं आपको Practical Value दे रहा हूँ इसलिए आपके लिए बहुत ईजी हो जा रहा है कि आप मुझे सब्सक्राइब करो और मुझे फॉलो करते रहो। ऐसी जब भी कोई इंसान कोई Practical Value देता है ना, आपने यूट्यूब पे भी देखा होगा कई बार लोग ना दो तीन मिनट के वीडियोस बनाते हैं, उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है, एनिमेशन इतने अच्छे नहीं होते हैं, वॉइस ओवर भी शायद इतनी अच्छी नहीं होती है, लेकिन अगर वो लोग कुछ Practical Value दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात बता रहे हैं, जो लोगों का फायदा, जो देख रहे हैं उनके फायदा होने में उनकी हेल्प हो रही है, तो वैसे वीडियो को लोग बहुत ज़्यादा शेयर करते हैं और वो वीडियो वायरल भी होता है। और ये चीज़ को मैं बहुत अच्छे से समझता हूँ, इसलिए हमने जो अपना नया स्टार्टअप ओवीबी फॉर्म किया है वो भी इसको ही ध्यान में रखते हुए किया कि मैंने एक चीज़ तो देख लिया कि लोग summary तो देख लेते हैं, लेकिन summary में सारी बातें अच्छे से पता नहीं चल पाती है। अब देख, जैसे कि आपको स्टेप्स पता चल गए कि स्टेप्स में क्या क्या आता है, एंड में स्टोरी आती है, जिसके बारे में इतना डिटेल में बात नहीं करने वाला हूँ, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ because story से रिलेटेड मैंने कई और भी वीडियोस बनाए हैं। मैंने बताया कि स्टोरीज का यूज़ करना कितना पावरफुल होता है। अगर आप स्टोरी का यूज़ करोगे ना तो आप सौ रुपये की चीज़ को भी हज़ार में बेच सकते हो, अगर आप अच्छी स्टोरी का यूज़ करके उसे बेचोगे तो। तो स्टोरी से रिलेटेड तो मैं आपको डिटेल में नहीं बताने वाला हूँ यहाँ पे, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बताया हूँ। मोटे मोटी चीज़ आपको पता चल गई कि वो स्टेप्स के छह प्रिंसिपल्स क्या है, social currency, trigger, emotions, public, practical value, stories, सबके बारे में आपको मोटा मोटा अंदाजा हो गया। लेकिन स्टिल मुझे पता है कि आपको ये सारे प्रिंसिपल्स पता होने के बाद भी इन्हें अप्लाई करना काफी मुश्किल होगा। क्यों? Because आपको डिटेल में एक्जैक्टली नहीं पता है कि इन स्टेप्स को एक्चुअली में अप्लाई कैसे करना है, क्या अलग अलग स्ट्रैटेजीज होती है, अलग अलग तरीके होते हैं जिनके थ्रू आप इन प्रिंसिपल्स को Practical लाइफ में, अपनी लाइफ में अप्लाई कर सको। और ये करने के लिए तो ऑब्वियसली आपको बुक पढ़नी पड़ती है, बट अगेन मैं समझता हूँ कि बुक पढ़ने नहीं होता है, इसलिए हमने क्या किया कि ओवीबी बनाया, जहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि chapter by chapter, page by page को पढ़ रहे हैं और जितनी भी बुक की सारी बातें हैं ना, जो डिटेल्ड ऑर्गेनाइज्ड बातें हैं कि कैसे एग्जैक्टली आपको ट्रिगर्स यूज करने चाहिए, कैसे एग्जैक्टली Emotions यूज करना चाहिए, Social Currency के लिए आपको क्या अलग अलग चीजें करनी पड़ेगी, वो सारी बातें डिटेल में हमने पेज बाय पेज पढ़ के डिटेल्ड summary बनाई आपके लिए। उसके एनिमेशन बनवा दिए because obviously आप लोगों को एनिमेशन पसंद आते हैं, ईजी पड़ता है आपके लिए देखना। तो अब आप क्या कर सकते हो कि आप ईजिली हमारे प्लेटफॉर्म पे जा सकते हो। इंट्रोडक्शन का आपने चैप्टर स्टार्ट किया, मे बी दस मिनट का चैप्टर है फॉर एग्जाम्पल, तो आप दस मिनट का वीडियो आराम से देख के इंट्रोडक्शन खत्म कर सकते हो दस मिनट में, जिसके लिए शायद अगर आप बुक पढ़ने जाते तो शायद से आपको आधा घंटा लग जाता, क्योंकि उसके अंदर कई बार रिपीटेटिव बातें भी रहती है। बट अभी आप ओवीबी के थ्रू आराम से जाके उसको इंट्रोडक्शन देख सकते हो, चैप्टर वन की जितनी भी डिटेल की बातें हैं, जो Social Currency की जितनी भी अलग अलग स्टोरीज है, अलग अलग पर्सपेक्टिव की जो बातें हैं, अलग अलग तरीके जिससे आप अप्लाई कर सकते हो, वो सारी बातें आपको बस दस दस मिनट के, दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के वीडियो में आप देखने मिल जाएंगे, जिसके थ्रू आप ईजिली पूरी बुक खत्म कर सकते हो एक ही दिन में, अगर चाहो तो। नहीं चाहो तो कोई बात नहीं, आप हर दिन एक एक वीडियो देख के भी पूरी बुक को एक हफ्ते के अंदर तो आराम से खत्म कर ही सकते हो। और ये हम लोग आपको वैल्यू दे रहे हैं ओवीबी के थ्रू। तो आप इसका फायदा उठाना चाहते हो तो ऑब्वियसली अगर दो सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से आप इतना इन्वेस्ट कर सकते हो अपनी नॉलेज के ऊपर, अपने ऊपर, तो जरूर करना, because हमने तो लाखों रुपए इन्वेस्ट किए इन बुक्स को बनाने में। प्लस ये ऑफर खत्म होने वाला है, कुछ ही दिन में हम ऑफर को खत्म कर देंगे, दो सौ रुपये पर मंथ से हटा के हम चार सौ रुपये पर मंथ कर देंगे। तो इससे पहले कि ऑफर खत्म हो जाए, आप नीचे जाके अभी इस बुक की पूरी डिटेल्ड summary सुनना स्टार्ट कर दो। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि हाँ जाके जरूर सुनना, because मैंने खुद इस बुक को दो तीन बार सुना है और बहुत अच्छी प्यारी बुक है। इस बुक को जरूर जाके चेकआउट करो। तो इससे पहले कि ऑफर खत्म हो जाए, अभी जाइए डिस्क्रिप्शन में जाके आप इस बुक की सारी बातें सीखना स्टार्ट कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीक एक और बढ़िया सी बुक की summary के साथ। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना, ताकि आपको ऐसे इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग बुक की बातें मिलती रहे। अभी के लिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक जरूर कर देना, कमेंट करके बताओ कि आपने ऐसी कौन सी कंपनी देखी है जिसने बहुत अच्छी मार्केटिंग करी है। शेयर करें इस वीडियो को उन सभी लोगों के साथ जो लोग कंटेंट रिलेशन से रिलेटेड काम करते हैं या जो लोग वीडियोस बनाते हैं, ये सारी चीजें करते हैं, because उनके लिए तो ये वीडियो बहुत काम का है। ये बुक उनके लिए बहुत ज्यादा काम की आप बोल सकते हो, जो लोग बिजनेस करते हैं या जो लोग सोशल मीडिया पर अपना नाम अच्छा बनाना चाहते हैं, उनके लिए तो ये बुक बहुत काम की है। उनके साथ भी जरूर शेयर करना ये वीडियो को। जैसे कि बताया, अगर आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन नहीं दबाया तो वो प्लीज दबा दीजिए। अभी के लिए इतना ही, thanks for watching.